क्या आपकी कोई website है जिसके ऊपर आपकी प्रोडक्ट्स है, सर्विसेज हैं, आप उनको सेल करना चाहते हैं? आप Facebook के थ्रू किस तरह अपनी website के ऊपर सेल्स कर सकते हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। Facebook पे website से कन्वर्जन कैसे होती है ये हम डिस्कस करेंगे। Before we move on, channel को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। रिंग नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबाएं। सो, आपके पास एक website है, उसके ऊपर आपके प्रोडक्ट्स हैं या सर्विसेज हैं, जूते हैं, कपड़े हैं, थेरेपी है, ब्यूटी पार्लर का काम है, कोई भी चीज़ है, आपकी एक website है, उसके ऊपर आपने सर्विस या प्रोडक्ट रखा हुआ है। अब आप चाहते हैं कि कन्वर्जन हो, सेल्स हो, तो कैसे हम Facebook के ऊपर कन्वर्जन की कैंपेन को इस्तेमाल करते हुए आपकी website के ऊपर सेल्स ला सकते हैं। सो, हम कन्वर्जन के बारे में काफ़ी वीडियोस कन्वर्जन की कैंपेन के बारे में इस सीरीज़ में डिस्कस कर चुके हैं, आप इससे प्रीवियस में देख सकते हैं और आगे मैं आपको बताती हूँ। नंबर वन चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए वो यह है कि आपका कन्वर्जन का इवेंट कहाँ अकर हो रहा है। ठीक है, website के होम पेज पे हो रहा है, किसी लैंडिंग पेज पे हो रहा है, किसी प्रोडक्ट पेज पे हो रहा है। सो ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कन्वर्जन का इवेंट हो कहाँ पे रहा है, सर्च की तरफ लोगों को लेके जाना है, कहाँ लेकर जाना है। सो जहाँ हमने लोगों को जा लेकर जाना है उस पेज का आपको पता होना चाहिए। नंबर टू, आपने इवेंट कोड होता है Facebook pixel का, वो आपने ऐड करना है। वो आपने वहीं पे ऐड करना है जहाँ पे कन्वर्जन होनी है। अगर आपकी एट डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, एट बैग्स हैं, एट शूज़ हैं, एट कपड़े हैं, तो एट के एट पेजेस पे आपको इवेंट का कोड अपलोड करना होगा। अगर दस हैं तो दस के दस पेजेस पे, एक है तो एक ही पेज पे। यानी जिस जिस प्रोडक्ट के लिए आपने ऐड चलाया है उस उस प्रोडक्ट पेज पे आपको कन्वर्जन का इवेंट कोड रखना होगा। थर्ड चीज़ है आपके पास एड फॉर्मेट और प्लेसमेंट। कि ऐड का फॉर्मेट आप कौन कौन सा यूज़ कर सकते हैं। करोजल ऐड यूज़ कर सकते हैं कन्वर्जन के लिए, जिसके अंदर डिफरेंट स्लाइडर्स चल रहे होते हैं। सिंगल इमेज ऐड यूज़ कर सकते हैं, सिंगल वीडियो एड यूज़ कर सकते हैं, स्लाइड शो यूज़ कर सकते हैं और कलेक्शन ऐड यूज़ कर सकते हैं। कलेक्शन ऐड सिर्फ मोबाइल के लिए होता है। और अपीयर कहाँ कहाँ हो सकते हैं, प्लेसमेंट है Facebook, इंस्टाग्राम, मैसेंजर और ऑडियंस नेटवर्क, सब जगह पे अपीयर हो सकते हैं। ये प्लेसमेंट्स और फॉर्मेट्स के बारे में काफ़ी डिटेल वीडियोस Facebook की मैंने बनाई हुई हैं, आप उनको देख सकते हैं। एंड अब होता क्या है, जब आपने अपना ऐड का प्लेसमेंट डिसाइड कर लिया, फॉर्मेट डिसाइड कर लिया, कन्वर्जन का इवेंट कोड देख लिया, कौन कौन से पेजेस पे आना है उन पे ऐड कर लिया। कन्वर्जन के इवेंट जो होते हैं, वो कन्वर्जन के जो एड्स होते हैं वो लोगों को इंस्पायर करते हैं कि वो आपसे कोई प्रोडक्ट ख़रीदें। सो, आप ऐसा कर सकते हैं, एडिडास ने जब अपना कन्वर्जन के लिए एक शॉर्ट वीडियो क्लिप रन किया तो उन्होंने देखा उनका 43% डिक्रीज़ हुआ कॉस्ट पर स्पेंड में और 5.3 टाइम्स इन इंक्रीज़ हुआ उनका एड स्पेंड। यानी जितने पैसे अगर उन्होंने एक रुपया लगाया था तो उन्हें साढ़े पाँच रुपये वापस मिले, फाइव पॉइंट थ्री रुपीज़। अगर हज़ार लगाया था तो फाइव पॉइंट थ्री हज़ार वापस मिले। इसी तरह सो अगर दस हज़ार लगाया था तो फिफ्टी थ्री थाउजेंड उनको मिला। So five point three times return उन्होंने एक्सपीरियंस किया जब उन्होंने एक वीडियो ऐड लगाया। सो आप ये कर सकते हैं कि आप करोजल ऐड और कलेक्शन ऐड यूज़ कर सकते हैं, जो अगर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं सो आप करोजल या कलेक्शन ऐड यूज़ करें। अगर आपके पास सिंगल प्रोडक्ट है तो आप इमेज ऐड या वीडियो ऐड लगाएं। अच्छा, एड सेटअप कैसे करना है? आप एड्स मैनेजर में जाओगे, कन्वर्जन अपनी एड ऑब्जेक्टिव में सेलेक्ट करोगे और कन्वर्जन के अंदर नेक्स्ट वो पूछेगा जब प्लेस, तो आप website सेलेक्ट करोगे। फिर कन्वर्जन इवेंट सेलेक्ट करोगे कि आप क्या चाहते हो। अगर तो लाइक आप चाह रहे हो परचेज हो तो आप परचेज सेलेक्ट करोगे। अगर आप चाह रहे हो सब्सक्रिप्शन हो तो आप सब्सक्रिप्शन सेलेक्ट करोगे। अगर पेमेंट इन्फो ऐड करना या लोकेशन फाइंड करना, सो जो भी चीज़ आप चाह रहे हो वहाँ पे ऑप्शंस होती हैं, आप उसमें से सिलेक्ट कर लोगे जो कन्वर्जन का गोल आप चाहते हो। क्या गोल होना चाहिए बिजनेस को, कब डिसाइड करना चाहिए, इन सब के बारे में मैंने पास्ट में वीडियोस बनाई हुई हैं, आप चैनल के ऊपर उनको देख सकते हो। अब आपने ये करना है कि आपने अपना कन्वर्जन का इवेंट सेलेक्ट करना है कि आप क्या इवेंट चाहते हो कि यूज़र आपके ऐड पे क्लिक करने के बाद जब website पे जाए तो आप उसे क्या करवाना चाहते हो, वो आपने लिख लिया। अगर उसके ऊपर ग्रीन डॉट आ रहा है, इसका मतलब है कि पिछले सेवन डेज़ में ये इवेंट अकर हुआ है। अगर रेड डॉट आ रहा है तो इसका मतलब है कि या तो ये इवेंट नहीं हुआ या आपका pixel Facebook का अप्लाई नहीं हुआ हुआ। अगर आप कस्टम इवेंट बनाना चाहते हो तो फिर आपको एक नई कस्टम कन्वर्जन डिफाइन करनी पड़ेगी। प्लस का बटन लगा होता है उसके साथ, सो वहाँ पे प्लस के बटन में जाके न्यू कस्टम कन्वर्जन आप डिफाइन कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपका यही ऐड ऑफर में कन्वर्ट हो जाए, सो नीचे लिखा होता है एक टॉगल से, उसको आपने ऑफ की बजाय ऑन कर देना है तो वो ऑफर में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आपके पास मोर देन वन पेजेस हैं तो फिर आपको ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना पड़ेगा कि किस पेज के लिए मैं ये ऑफ़र क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। फिर आप एक्सपैंड कर सकते हो अपनी रीच को। अब जब आप ऑडियंस सेक्शन में जाते हो सो अपने ऑडियंस के फ़िल्टर्स लगाओगे और डिसाइड करोगे कि मैं इस ऑडियंस का इंटरेस्ट एक्सपैंड करना चाह रहा हूँ या नहीं। सो ये सारी चीज़ें हम पहले भी डिस्कस कर चुके हुए हैं। फिर ad delivery optimization next step है आपके पास, यानी अगर आप प्लेसमेंट में कोई एडजस्टमेंट करना चाहते हो, बजट या स्केड्यूल में या इन चीज़ों में कोई चीज़ें एडजस्ट करना चाहते हो तो वो करोगे। ऑप्टिमाइजेशन फॉर एड डिलीवरी में कन्वर्जन सेलेक्ट करोगे और कन्वर्जन विंडो के अंदर आप देखोगे कि आप क्या चाह रहे हो, वन डे वन क्लिक है, सेवन डे वन क्लिक है। सो कितना टाइम लगता है एक यूज़र को कन्वर्ट करने में, आपने Facebook को वो बताना है। Facebook को एटलीस्ट फिफ्टी कन्वर्जन्स पहले चाहिए होती हैं लर्निंग फेज़ के अंदर या उसके बाद। उसके बाद वो आपकी डिलीवरी के लिए ऑप्टिमाइज़ कर सकता है ऐड, जब उसको फिफ्टी कन्वर्जन से इनफ डाटा मिल चुका हो। आप मिनिमम और मैक्सिमम डेली स्पेंड भी उसमें ऐड कर सकते हो, सो दैट मिनिमम मेरे दिन के इतने पैसे लगे, मैक्सिमम इतने लगे। और Facebook कभी भी आपके असाइंड बजट से ऊपर नहीं जाता। अगर आपने कोई फिफ्टी डॉलर्स का बजट दे दिया तो ऐसा कभी भी नहीं होगा कि Facebook आपको फिफ्टी वन डॉलर्स चार्ज करे, वो वही बजट चार्ज करेगा जो आपने ऐड किया हुआ है। सही है। उसके अलावा जब आप उसको सेटअप करोगे, कंटिन्यू क्लिक करोगे तो आपका ऐड सेटअप हो जाएगा। कुछ चीज़ें इसमें यह है कि आपने स्प्लिट टेस्टिंग लाजमी करनी है, यानी डिफरेंट एड कॉपीज़ और डिफरेंट एड्स ट्राई करें, कोई क्रोजल ऐड करें, कोई सिंगल इमेज करें, कोई कलेक्शन ऐड करें, कोई वीडियो ऐड करें, उसके अंदर डिफरेंट कॉम्बिनेशंस यूज़ करें। कन्वर्जन विंडो किसी में एक दिन का रखें, किसी में सात दिन का रखें, कन्वर्जन इवेंट डिफरेंट रखें, किसी में परचेज़ का रखें, किसी में ऐड पेमेंट इन्फॉर्मेशन का रखें, bids and budgets different try करें, डिफरेंट टेस्ट और एक्सपेरिमेंट करें, क्योंकि हर बिजनेस यूनिक होता है और उसकी नीड Facebook को या उसके ऑडियंस को समझते हुए थोड़ा सा टाइम लगता है। सो आप डिफरेंट एक ही ऐड की पाँच से छः डिफरेंट वेरिएशंस बनाएं और टेस्ट करें। जो वाली अच्छी परफॉर्म करी होगी उसको आप चलने देंगे, जो नहीं करी होगी उसको स्टॉप कर देंगे। सो ये हमने डिस्कस किया है कि website के ऊपर अगर आप कन्वर्जन्स करना चाहें तो Facebook Ads के थ्रू कैसे कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स में मुझसे पूछें, और प्लीज़ इस सीरीज़ के अंदर, क्योंकि ये कन्वर्जन की कोई सीरीज़ की छठी सातवीं वीडियो है, इस सीरीज़ के अंदर शुरू से एक्सप्लेन किया हुआ है कि कन्वर्जन क्या होती है, कन्वर्जन की कैंपेन्स कैसे सेटअप होती हैं, हर चीज़ उसके बारे में डिस्कस हुई है, चैनल पे मौजूद है। आप प्लीज़ उनको देखें अगर आपने पहले नहीं देखी हुई तो। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट्स में मुझसे पूछें, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।
आ, बहुत सारे लोग जो है हमें देख रहे होते हैं हमारी वीडियोस को और वो ये समझते हैं कि शायद ये सारा कंटेंट और इसके पीछे सारी इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करने में और आप लोगों को हेल्प करने में सिर्फ दानिया एंड काशिफ है, नहीं, इसके पीछे एक बहुत बड़ी टीम है जो आपको जो है हेल्प कर रही होती है ताकि आप तक ये सही कंटेंट पहुंचे। इसलिए आप हमें करें सब्सक्राइब, बेल का आइकन करें हिट, और आप क्या कहना चाहते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जीरो तीन सौ चार
Triple one five seven eight six done.
Kash dot com.